अब cm punk को बेस्ट इन द वर्ल्ड सिर्फ उनके माइक स्किल्स के लिए नहीं बोलते हैं, बल्कि उनके इन रिंग स्किल्स के लिए भी बोलते हैं। और क्यों बोलते हैं? क्योंकि भाई उन्होंने कुछ इनक्रेडिबल मैचेस दिए अपने WWE करियर के अंदर। तो उन्हीं मैचेस को एक्नॉलेज करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर, क्योंकि ये होने वाले हैं five greatest CM Punk matches ever in WWE. So hey buddies, welcome to our channel and I am back with a new video. Channel पर नए हो या फिर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर देना। लिस्ट स्टार्ट करने से पहले कुछ रूल्स बता देता हूँ उन लोगों के लिए जो पहली बार इस सीरीज को वॉच कर रहे हैं हमारे चैनल पर। इस लिस्ट के अंदर सिर्फ वन ऑन वन मैचेस ही फीचर किए गए हैं और एक ओपोनेंट के साथ सिर्फ एक ही मैच इस लिस्ट के अंदर रखा गया है। तो अब आ जाते हैं सीधा स्ट्रेट अवे नंबर पांच पर। नंबर पांच पर जो cm punk का मैच है गाइस वो है none other than CM Punk versus Jeff Hardy SummerSlam 2009। Now जिसको पता है उसको पता है कि cm punk का पहला तगड़ा ओपोनेंट अगर कोई आया था तो वो जेफ हार्डी था। मतलब ऑब्वियसली इससे पहले भी cm punk ने कुछ मैचेस रेसल करे हैं, बट पहला उनका लेजिमेट कोई ओपोनेंट या फिर राइवलरी अगर किसी के साथ उनकी हुई थी तो वो जेफ हार्डी के साथ हुई थी। तो आप कह सकते हो कि cm punk की शुरुआत जेफ हार्डी के साथ फ्यूड के साथ हुई थी, जहां पर क्या इनक्रेडिबल स्टोरी लाइन थी। एक स्टोरी लाइन है ऐसी जो कि मुझे अभी भी याद है बहुत अच्छे से। I remember जिस तरीके से इन दोनों की स्टोरी लाइन चली थी, लास्ट में जेफ हार्डी को अपने लास्ट मैच में भी कम्पीट करना पड़ा था cm punk के साथ। वो एक स्टील केज मैच था, वो भी इस लिस्ट के अंदर हो सकता था, बट मैंने टेक्निकली जो ज्यादा बेहतर मैच है उसको इस लिस्ट के अंदर रखा है। और ये मैच है गाइस समर स्लैम 2009। क्या इनक्रेडिबल मैच था, जिसको पता है उसको पता है भाई इन दोनों की जो केमिस्ट्री है वो बहुत ज्यादा पसंद की गई थी। और इस स्टोरी लाइन के बाद से cm punk को लोग ने जाना था कि हाँ भाई ये बंदा यहाँ पर काफी लंबे समय तक टिकने वाला है। तो Jeff Hardy versus CM Punk SummerSlam 2009 आएगा नंबर पांच पर। चलते हैं नंबर चार पर। नंबर चार पर मैच है CM Punk versus Daniel Bryan Over the Limit 2012। Now ये भी एक पेपर व्यू था ओवर द लिमिट, जहां पर डैनियल ब्रायन के साथ उन्होंने एक ऐसा मैच दे दिया था जिसको आज भी याद रखा जाता है। नाउ अगर आपको टेक्निकल मैचेस पसंद है, मतलब ज्यादा कोई ब्रूटैलिटी नहीं बल्कि आपको टेक्निकल मैचेस पसंद है जिसमें क्लासिक परफेक्ट एक रेसलिंग मैच देखने को मिले, तो ये मैच डेफिनेटली जाकर देखना, बिकॉज ये मैच टेक्निकली जबरदस्त मैच था। एक जो चीज है जो कि डिसअपॉइंटिंग हो सकती है इस मैच में वो है इस मैच की एंडिंग, क्योंकि मैच के एंड में कुछ ऐसा हुआ था कि डैनियल ब्रायन ने लॉक लगाया हुआ होता है cm punk के ऊपर, बट cm punk ने डैनियल ब्रायन को पिन कर दिया उस दौरान। और हुआ ये कि पिनफॉल भी चल रहा है एक तरफ और दूसरी तरफ cm punk टैप आउट भी कर रहे हैं, जिसको रेफरी नहीं देखता है। रेफरी सिर्फ अपना काउंट करता है और तीन काउंट करने के बाद cm punk जो है वो इस मैच को जीत जाते हैं। ऑल्दो cm punk टैप आउट भी कर रहे थे, जिसको रेफरी ने नजरअंदाज या फिर उन्होंने देखा नहीं। और ये इसलिए किया था ऑब्वियसली क्योंकि इस स्टोरी लाइन को डब्ल्यू को ड्रैग करना था, आगे भी इनके बीच में मैचेस होने थे। तो ये एक चीज है जो कि डिसअपॉइंटिंग हो सकती है इस मैच के एंड में, बट ओवरऑल अगर आप मैच देखोगे तो भाई आपके मुंह से वाओ काफी बार निकलेगा। अब चलेंगे नंबर तीन पर। नंबर तीन पर जो मैच है गाइस वो है CM Punk versus Brock Lesnar SummerSlam 2013। No disqualification match था and what a banger of a match it was. Brock Lesnar CM Punk एक परफेक्ट मैच जहां पे टेक्निकली काफी इनक्रेडिबल ये मैच था। कुछ हार्ड हिटिंग पंचेस, कुछ हार्ड हिटिंग मूव्स हमें देखने को मिले ऑब्वियसली ब्रॉक लेसनर की तरफ से। cm punk बताते हुए ब्रॉक लेसनर को कि हाँ भाई मैं हूं तेरे को टक्कर देने के लिए, और cm punk ने बहुत ही इनक्रेडिबल परफॉर्मेंस दी थी। ब्रॉक लेसनर की परफॉर्मेंस को काफी ज्यादा अप्रिशिएट किया गया था एंड एक मस्त सी मैच है अगर आपने मिस किया होगा। चलेंगे नंबर दो पर। नंबर दो पर जो मैच है गाइस ये है CM Punk versus the Undertaker WrestleMania 29। Now ये सबको बताया कि अंडरटेकर ने जितनी भी अपने रेसलमेनिया वाली जो स्ट्रीक है या फिर रेसलमेनिया में उनके जितने भी मैचेस रहे हैं, ये match one of his best match definitely है। अगर हम बात करते हैं अंडरटेकर के शॉन माइकल वाले मैचेस की, तो ये मैच भी भाई बहुत ज्यादा पीछे नहीं है। डेफिनेटली एक बहुत ही परफेक्ट बैंकर ये मैच था। अगर आपने मिस किया होगा तो अगर आप cm punk के या फिर अंडरटेकर दोनों में से किसी एक के फैन हो या फिर अच्छी रेसलिंग के फैन हो तो ये मैच जरूर जाकर देखना, क्योंकि एक मस्त सी मैच है। भले ही हमें रिजल्ट इस मैच का ऑब्वियसली पता था कि भाई cm punk हारने वाले हैं, अंडरटेकर जीतेंगे इस मैच में, क्योंकि cm punk एक प्रॉपर हील थे, अंडरटेकर से वो नहीं जीतने वाले थे रेसलमेनिया वाली स्टेज में उस दौरान, तो सबको पता ही था। बट स्टिल ये मैच की जो क्वालिटी थी वो टॉप नॉच थी। अब नंबर वन आने से पहले कुछ मैचेस हैं जो कि इस लिस्ट में आ सकते थे बट नहीं आए, तो उनको मैं बता देता हूँ, जिनको देखने होंगे जाकर देख सकते हैं। CM Punk versus Jeff Hardy steel cage match, ये वही मैच है जो मैंने बताया था जेफ हार्डी का लास्ट मैच था। CM Punk versus John Cena, now John Cena के साथ तो उनको बहुत ही इंक्रेडिबल मैचेस है, तो रॉ में उनका एक मैच हुआ था वो बहुत इंक्रेडिबल था जो कि 2013 में हुआ था। देन नाइट ऑफ चैंपियंस में उनके साथ मैच हुआ था उनका, वो भी काफी इंक्रेडिबल था। डैनियल ब्रायन के साथ मनी इन द बैंक 2012, इसके अलावा रॉक के साथ रॉयल रंबल 2013 एंड क्रिस जेरिको के साथ भी उनके कुछ इंक्रेडिबल मैचेस रहे हैं, जिसमें से सबसे बढ़िया था पे बैक 2013। अब चल लेते हैं गाइस cm punk के ग्रेटेस्ट मैच एवर के ऊपर एंड दैट मैच आप में से मोस्टली लोगों ने गैस ही कर लिया होगा एंड सबकी अगर लिस्ट बनाई जाएगी तो भाई ये मैच नंबर वन पर होगा। ये है CM Punk versus John Cena Money in the Bank 2011। Now ये तो आइकॉनिक मैच है, सबको पता ही है कि भाई इस मैच में हुआ क्या था। चैंपियनशिप लेकर ही चले गए थे cm punk मैच जीतने के बाद और एंड भी बहुत आइकॉनिक है इस मैच का एंड पूरा जो क्वालिटी थी वो भी भाई टॉप नॉच थी। तो डेफिनेटली एक मस्त सी मैच है और ये एक ऐसा मैच है जो कि अगर आपने उस दौरान देखा होगा तो भाई आज भी आपको याद होगा एंड उस दौरान इस मैच को देखने का मजा एक अलग ही लेवल का था, क्योंकि ऑब्वियसली जो स्टिपुलेशन थी इस मैच की वो कुछ इनक्रेडिबल थी कि अगर cm punk जीत गया तो cm punk चैंपियनशिप लेकर ही चले जाएगा, क्योंकि cm punk ने बोला था कि भाई मैंने मैंने कॉन्ट्रैक्ट को रिन्यू नहीं किया है और मैं डब्ल्यू डब्ल्यू छोड़कर जा रहा हूँ और मैं जाना चाहता हूँ डब्ल्यू डब्ल्यू चैंपियनशिप लेकर। और एंड में सबको लगा कि यार चैंपियनशिप लेकर तो नहीं जाएगा cm punk, तो जॉन सीना ही जीतेगा, बट हुआ उल्टा ही कि cm punk इस मैच में जीत गए। थोड़ी बहुत इंटरफेरेंस वगैरह हुई विंस मैकमैहन की तरफ से जो कि हेल्प करना चाहते थे जॉन सीना की, बट उल्टा ही हो गया सीन और cm punk को एडवांटेज मिल गई। cm punk इस मैच को जीतकर चैंपियनशिप लेकर चले जाते हैं। जाते हुए एक वो किस भी करते हैं जो कि एक मेमोरेबल मोमेंट डेफिनेटली रहा है डब्ल्यू डब्ल्यू की हिस्ट्री का। तो ये मैच एक आइकॉनिक मैच है जो कि जॉन सीना cm punk दोनों के ही करियर के ग्रेटेस्ट मैचेस में आएगा and definitely a must see match अगर आपने नहीं देखा होगा। बाकी जॉन सीना के ग्रेटेस्ट मैचेस के ऊपर भी वीडियो है और भी कुछ सुपरस्टार्स है जिनके ग्रेटेस्ट मैचेस के ऊपर वीडियो है, तो जाकर चेकआउट कर लेना पूरी प्लेलिस्ट हमारी। और ये वीडियो अगर आपको थोड़ी भी पसंद आई होगी तो don't forget to like comment and smash subscribe button. मिलता है अगली वीडियो के अंदर। Till then love you all and do not give up, just keep fighting.